अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं seasonal cooking with Nosheen Ashar और आज हम बना रहे हैं chicken chow mein. आइए बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम एक कढ़ाई में 2 लीटर पानी बॉईल करेंगे। इसके अंदर 1 खाने का चम्मच नमक ऐड कर देंगे। अब इसके अंदर मैं स्पैगेटीज ऐड कर दूंगी। 7 से 8 मिनट में पास्ता बॉईल हो गया है। अब इसमें से water को ड्रेन कर देंगे। water को हम ड्रेन करेंगे। अब इसके ऊपर टैप water डालेंगे। पास्ता कूल डाउन हो गया है। अब इसके ऊपर थोड़ा सा हम ऑयल डालेंगे। कढ़ाई में हम 2 खाने के चम्मच ऑयल लेंगे। इसमें हम 1 चाय का चम्मच चॉप्ड लहसुन डाल देंगे। 1 कप चिकन लेंगे। इसको मैंने 15 मिनट पहले 1 खाने का चम्मच सोया सॉस लगा के मैरिनेट करके रख दिया था। अब इसको हम डाल देंगे। चिकन कुक हो गया है। अब हम इसके अंदर वेजिटेबल्स ऐड करेंगे। वेजिटेबल में मैंने लिया है बंद गोभी, शिमला मिर्च, गाजर, प्याज सब्ज और सब्ज मिर्ची। ये मैं इसके अंदर ऐड कर दूंगी। वेजिटेबल्स डालने के बाद हम इसको 2 से 3 मिनट स्टिर फ्राई करेंगे तेज आंच पर। अब इसके अंदर 1 चाय का चम्मच नमक, आधा चाय का चम्मच कुटी हुई काली मिर्च, आधा चाय का चम्मच सफ़ेद मिर्च डाल के तो मिक्स करेंगे। अब इसके अंदर मैं सलमान की पास्ता सॉस ऐड करूंगी। इस सॉस को ऐड करने के बाद हमें इसके अंदर किसी और सॉस को ऐड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसके अंदर हम 4 खाने के चम्मच सलमान पास्ता सॉस ऐड कर देंगे। मिक्स करेंगे इसको। अब इसके अंदर पास्ता ऐड कर देंगे।
अच्छे से इसको हम मिक्स करेंगे। Chicken chow mein बनकर तैयार है। अब हम इसको सर्विंग डिश में निकाल लेंगे। Chicken chow mein बनकर तैयार है। आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।